तेजस्वी यादव का एक बयान आया है जिसको लेकर नीतीश कुमार, बिहार के सीएम साहब, कंफ्यूजन में है। बयान ये है कि अगर नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के साथ होंगे तो आरजेडी मजबूत होगा। अब नीतीश कुमार ये नहीं समझ पा रहे हैं कि आखिर नीतीश कुमार आरजेडी के साथ होंगे क्यों? वो तो आरजेडी से अलग हो गए हैं। लेकिन आरजेडी, आपने एक बात ध्यान दिया होगा, नोटिस किया होगा कि जब से नीतीश कुमार इस बार भाजपा के साथ जाकर सरकार बनाए हैं और लोकसभा चुनाव लड़े हैं, इसके बाद आरजेडी का कोई भी नेता नीतीश कुमार के ऊपर उतना हमलावर नहीं है जितना पहले हुआ करता था। कारण क्या है? कार, कारण यह है कि आरजेडी के लोगों को अभी भी ये लगता है कि नीतीश कुमार फिर से पलटी मारेंगे और केंद्र में महागठबंधन की सरकार और बिहार में भी महागठबंधन की सरकार बनाएंगे। लेकिन एक सवाल खड़ा होता है कि जिस बिहार में आरजेडी का एक सांसद नहीं था, तब लालू यादव के पुत्र तेजस्वी यादव कहते थे कि हम नीतीश कुमार के साथ मजबूती के साथ खड़े हैं, और लालू यादव मुंबई में जाकर कहते हैं कि हम राहुल गांधी के साथ मजबूती के साथ खड़े हैं। अब नीतीश कुमार वहाँ भी कंफ्यूज हो गए कि राहुल गांधी या नीतीश कुमार, बड़ा नेता कौन, इसीलिए तो पलटी मारे थे। इसके बाद एक बात और नीतीश कुमार समझ नहीं पा रहे हैं कि जो बिहार में 200 सभा 26 सीट पे लोकसभा चुनाव लड़कर और 200 सभाएं करता हो और मात्र चार सीट जीत कर आता हो, वो नीतीश कुमार को तय करेगा कि आपका स्थान कहाँ होना चाहिए। अरे नीतीश कुमार बिहार में भी एक ऐसे नेता हैं, बिहार में एक कहावत है, कोई चीज़ अगर महंगा हो जाता है ना, सब्जी अनाज अगर कुछ महंगा हो जाए तो लोग कहते हैं कि ये तो छुहाड़ा हो गया, आलू नहीं हुआ छुहाड़ा हो गया, बैंगन नहीं हुआ छुहाड़ा हो गया, दाल नहीं हुआ छुहाड़ा हो गया, ऐसा एक कहावत कहते हैं। तो नीतीश कुमार अभी वही छुहाड़ा हैं, जिस पार्टी के तरफ चले जाएंगे उसी की सरकार बनेगी। और आरजेडी को ये महसूस हो चुका है कि 2025 में भी वो बिहार में कुछ ज़्यादा करने वाले नहीं हैं।
लोकसभा चुनाव में नहीं कर पाए, विधानसभा चुनाव में भी नहीं कर पाएँगे। उसी का बौखलाहट, उसी का नतीजा है, ये कहना है बीजेपी का, जेडीयू का, यानी एनडीए का, कि तेजस्वी यादव घुटने टेक दिए हैं आज ही कि 2025 में वो हार रहे हैं। तेजस्वी यादव का ये बयान, यानी वो 2024 के लोकसभा चुनाव में तो चले गए, लेकिन 2025 के विधानसभा चुनाव में भी वो अभी से घुटना टेक दिए हैं कि नीतीश कुमार के बिना आरजेडी का कोई अस्तित्व बिहार में बचा नहीं है। लालू राज समाप्त, लालू यादव का खेल खत्म हो गया बिहार में, और तेजस्वी यादव को लोग समझ नहीं पा रहे हैं। तेजस्वी यादव का बीच बीच में बयान ऐसा आता है जो संभल नहीं पाता है, लोग उसको समझ नहीं पाते हैं कि कैसा बयान है ये, कैसे संभव है ये। जैसे प्रशांत किशोर डिकोड कर दिए कि 10 लाख नौकरी की देने की आप जो बात करते हैं, कहाँ से देंगे 10 लाख नौकरी? तो यही सब बातें बिहार में चल रहा है। आगे का अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। नमस्कार, जय हिंद, थैंक यू.